सिर्मोन जिला के दलित शोषण मुक्ति मंच नहीं अपनी 1130 मांगो को लेकर एक नवंबर से हस्ताक्षर अभ्यान आरम करने की घोशना की है जोकि पूरे देश से हस्ताक्षर होने पर महामहीम राश्ट्रपती द्रोपती मुर्मु को दिया जाएगा नहन में आयोचित एक प्रेस कॉनफरेंस में मंच के जिला अध्यक्ष आशिश कुमार ने बताया कि हाली में उनका राश्ट्रे अधिवेशन आयोचित हुआ था जिसमें 11 सुत्रे मांगो को तयार किया गया है इन मांगो को लेकर एक हश्टाक्षर अफ्यार एक नवंबर से शुरू किया जाएगा जोगी पूरे देश में चलेगा और फिल इने महमहीम राश्ट्रपती द्रोपती मुर्मु को भेचा जाएगा उने बताये कि प्रदेश में अभी तक अनुसूचित जाती आयोग में अध्यक्ष की तैनाती नहीं हुई है सरकार को जल्द इसे अरम करना चाहिए आशिश कुमार नहीं बताये कि अभी तक तिच्यारसीवे संसोधन को प्रदेश में लागू नहीं किया गया है ये भी एक परमुख मांग है इसके इलावा अनुसूचित जातीयों का बैक लोग भी पड़ा है उसे भी जल्द भरा जाना चाहिए इसके इलावा भी सरकारी नौकरियों में भी आरक्षन लागू हो चाहें आउट सोर्स हो या अन्ने नहान से हमारे संबाद दाता जितेंदर ठाकूर की रिपोर्ट प्रोमोशन में आरक्षन का अभी तक लागू नहीं हुआ है हम उसको लागू करने की मांग कर रहे हैं दूसरा जो पिछले 9 महिनों से प्रदेश के अंदर जो हमारे मुख्य मंत्री है जब यह विपक्ष में थे तो दली शोशन मुख्ती मंच के जो आंदोलन विधान सबा के बाहर हुआ था उसके समर्थन में इन्होंने विधान सबा का भईषकार किया था वायकाट किया था और यह अगनी हुत्री जी के साथ सड़कों पर आये थे तो उस समय इन्होंने यह हमारी मांग को जायज बताया था जिसमें आज जो आयोग बना था अंसुची जाती आय कर दिया लेकिन उसमें जो स्टी के लोगों का अंसुची जाती के लोगों का बहुत अधिक बैक लोग जो बचता है उसको भरनी के लिए अलग से भरती प्रक्रिया सरकार को करने चाहिए हमारे फेस्बुक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करे साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करे सब्सक्राइब करे और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले